Sony Meals में आपका स्वागत है। आज बनाने जा रहे हैं aloo ka bhujiya. Aloo ka bhujiya बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा किलो आलू और दो प्याज लिया है और उसे पतले पतले साइज़ में काट लिए हैं। पहले ही आलू को धो लिए थे। अब प्याज को भी पतले साइज़ में काट लिए हैं। कढ़ाई गर्म हो गया, उसमें तेल डाल दिए हैं, जीरा, सरसों, सूखी लाल मिर्च डालकर और उसे ढक देंगे क्योंकि सरसों के जो दाना है वह बहुत ज़ोरों से चटकते हैं, इसलिए ढकना ज़रूरी है। फेस या हाथों पर पड़ सकते हैं। अब aloo ka bhujiya को कढ़ाई में डाल देंगे और उसे चला लेंगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे ढकने की ज़रूरत नहीं है, इसे चलाते रहना है बीच बीच में। अब इसमें प्याज जो है, प्याज को इस तरह हाथों से मसल देंगे और तब डालेंगे bhujiya में। अब इस जगह डाल देंगे। आलू को भूनने के बाद तब प्याज को डालना है और उसे चला लेंगे। यदि कुछ देर के लिए bhujiya काट के रखते हैं तो उसे पानी में रखें, नहीं तो काला पड़ जाएगा। bhujiya को कभी लो कभी मीडियम भी आवश्यकता के अनुसार कर सकते हैं। इस तरीक़ा से एक बार bhujiya बनाएँ और यकीन कीजिए कि बहुत ही टेस्टी bhujiya बनेगा और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। पूड़ी, पराठा या दाल चावल किसी के साथ भी आप bhujiya खा सकते हैं। एक चम्मच हल्दी डाल देंगे। हल्दी डालने के बाद इसे खुले में एक से डेढ़ मिनट तक इसे भून लेंगे। Aloo ka bhujiya बच्चे को बहुत पसंद पड़ता है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और उसे चला लेंगे। इसे नमक डालने के बाद तुरंत नहीं ढकना चाहिए, आधा मिनट रुक कर आधा मिनट चला लें, उसके बाद ढके। bhujiya को तुरंत ढक देंगे। यदि लो फ्लेम पर तो bhujiya क्या होगा कि बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट हो जाएगा, जो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। आधा मिनट चलाकर तब ढके, तब स्वाद बढ़ जाएगा। और फ्लेम को लो रखेंगे। इसी तरह से दो से चार बार इसे ढक ढक के लो फ्लेम पर इसे bhujiya को पका लेंगे। और फ्लेम को ढकते वक्त लो ही रखना है। जब ढक्कन हटाते हैं तो फ्लेम को मीडियम कर लें। अब इसमें गोलकी डाल देंगे और गोलकी जो है दरदरा डालें। जो दरदरा गोलकी डालने में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। bhujiya को चेक कर लेंगे, bhujiya पक चुका है। गैस को कर देंगे ऑफ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।